राम राम जी, आप सभी को कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे, अपने घर में स्वस्थ होंगे। तो आज मैं करवा चौथ के उद्यापन के ऊपर थोड़ी बहुत जानकारी दूंगी। मुझे भी अभी पता चला है थोड़े से दिन पहले ही कि करवा चौथ का उद्यापन हमें करना चाहिए। तो फिर इसके ऊपर मैंने बहुत सारी जानकारी निकाली कि हमें ये क्यों करना चाहिए, कब करना चाहिए, उद्यापन करने के बाद फिर हम ये व्रत रख सकते या नहीं रख सकते, और उद्यापन का सामान हम कौन कौन सा लाए और उद्यापन करने के बाद हम वे सामान किसको दे मिनसने के बाद। तो यही सब मैं जानकारी आपको दूंगी। तो सबसे पहले तो हम इस व्रत को करते हैं तो शादी के दो चार साल के बाद ही हम इस उद्यापन को विधिपूर्वक कर सकते हैं। इसमें कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि बहुत सारी स्त्री ऐसी होती है जिनके बस की व्रत करना नहीं होता, कोई मजबूरी हो जाती है या फिर कोई दवाई दोई खाती है, कोई प्रेग्नेंट है या फिर और भी कुछ बहुत सारी समस्या हो जाए है, उनके बस की पूरा दिन का व्रत रखना नहीं है, तो वो दिन में फल फ्रूट ले सकती है उद्यापन करने के बाद। वैसे तो सभी लेडीज़ को पता है कि इस व्रत में ना तो कुछ खाया जाता ना पिया जाता है। हमारे गांव में तो फिर भी ऐसा है कि लेडीज़ चार बजे तीन बजे कहानी सुनने के बाद चाय पानी ले ले हैं, लेकिन बड़े बड़े शहरों में वे कुछ भी नहीं खाती और ना कुछ पीती हैं, तो उनके लिए उद्यापन करना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये तो बात होगी कि हमें उद्यापन कब करना चाहिए, शादी के दो तीन साल के बाद, पाँच साल के बाद, सात साल के बाद, पंद्रह साल के बाद, बीस साल के बाद, पचास साल के बाद हम उद्यापन कर सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार, जब हमारा मन हो। और ऐसा भी नहीं कि एक बार ये उद्यापन होता है, इस व्रत का उद्यापन हम दो बार, तीन बार, चार बार, जितनी हमारी गुंजाइश है ना, बीच बीच में करते रहना चाहिए, क्योंकि ये तो अपने हाथ का दान हुआ है। एक तो व्रती रहे वो पुण्य मिले, ऊपर तो हम अपनी बड़ी बुढ़िया ने दान देवें उसका पुण्य मिल जाए। तो इसमें क्या क्या लेना चाहिए, तो इसमें चौदह जगह श्रृंगार का सामान आता है करवा चौथ में। चौदह जगह पर हम जो हमारी टिक्की है, मतलब बिंदी, हम टिक्की बोलते हैं, बिंदी है, लिपस्टिक है, काजल है, सिंदूर है और मेहंदी है, शीशा है और कंघा है और पजेब है, बिछुए हैं और मंगलसूत्र वगैरह, कानों के, नाक का दाना, नाक की लौंग, ये सारा सामान, चूड़ी है। तो ये सारा सामान तो हम अपनी एक साड़ी और ब्लाउज और पेटीकोट और पैंट शर्ट, ये सारा सामान जो अभी मैंने बताया है, ये तो एक जगह लाना है पूरा का पूरा सामान, सोलह श्रृंगार का सामान, जो कि हमें मेहनत के अपनी ननद को देना होता है, या फिर हमारी सासू हो, सदा मतलब सुहागन भागन हो तो उसको दे दो, या फिर अपनी ननद को दे दो।
और जो हम तेरह जगह सामान और लाएंगे, क्योंकि चौदह जगह लाना है ना, एक जगह का तो हमें फुल लाना है, पूरा सोलह सिंगार लाने हैं। और जो तेरह जगह और रह गए ना, उनके लिए हमें क्या करना है कि एक तो कटोरी ले लो या लोटा ले लो या गिलास ले लो, एक बर्तन हो जाता है, हैं। और उस बर्तन में हमें एक तो बिंदी का पैकेट, एक मेहंदी का पैकेट, एक सिंदूर, एक काजल और चूड़ी और हमारी और एक ब्लाउज का पीस और हमारी जो जो श्रद्धा हो उसके अंदर हम दान दक्षिणा रखकर तेरह जगह पर हम ये रखें। और खाने में हम मिठाई ले लें, अगर घर पर बना सके तो हलवा पूरी सब्जी, ये सबसे उत्तम है। पाँच पाँच पूरी कर दे, थोड़ा हलवा और एक कटोरी सब्जी, उनको रख कर एक ही एक ही परात में रख ले पहला तो, और सारा सामान रख ले। ये जितना भी हमने मिनसना है मैंने बता दिया, एक मैंने तेरह जगह का भी बता दिया और एक जगह का भी बता दिया कि एक जगह अपनी जो ननद को देना है वो क्या लेना है, वो तो पूरा सोलह सिंगार, बिछुए, नाक की लौंग और चुटकी पंजेब का ब्योत हो सके तो कर दो, वरना हम इसे टाल भी कर सके हैं, नकली ला कर रख दे गले का सेट और करना के, वैसे असली हो तो इसी तो बात नहीं, पर भगवान ऐसा भी कर दिया जिसका ब्योत ना भी हो तो वे खाली एक चांदी का सिक्का भी रख सके हैं, और नाक का दाना और अपने बिछुए, ये छोटे छोटे, ये तो छो सस्ते ही आवे हैं ये। तो ये हम सारा सामान इकट्ठा रख के, चौदह सुहागनों का सामान इकट्ठा रख के एक लोटे में जल लेकर कहानी सुनकर, और फिर जैसे हम करवे मनसते हैं ना, ऐसे ही हम उसको चौगरदे देते पानी लेकर और चुचकार दे, और फिर ये ऐसे ही बोले कि कार्तिक मास मास की चतुर्थी को मैं अपने माता पिता की बेटी, अपने सासू ससुर की बहू, अपने भाई बहन की भाइयों की बहन, ऐसी जैसे हम सबके व्रत रखे हैं जब उसमें करे हैं, तो मैं आज इस व्रत को उजम रही हूँ, उद्यापन कर रही हूँ, और कृपया मेरा ये व्रत का उद्यापन स्वीकार करें। और ऐसे जल छोड़ते हुए चुचकार ले, और तो वो उद्यापन पूरा हो जाए है। फिर वो सारा सामान हमें अपने से बड़ी जो भी हमारे ताई हो, चाची हो, ननद हो और सास हो, जेठानी हो, किसी को भी हम दान कर सकते हैं। अगर अपने तो बड़ी हो तो वो तो सबसे उत्तम है, क्योंकि दान हमेशा अपने तो बड़ी का ही लगे है। अगर बड़ी ना हो तो छोटियों को भी दे सकते हैं, सदा सुहा जो सुहागन भागन है छोटियों को भी दे सकते हैं, लेकिन जहाँ तक हो सके अपने से बड़े को ही दान करना चाहिए, वो सबसे उत्तम है, क्योंकि मनुष्य हुआ हमेशा बड़ा का ही चढ़ा है।
वह तो एक मजबूरी हो जाए है अगर जो छोटा तो ही देना पड़े तो। तो ये पता चल गया हमें क्या क्या लेना चाहिए, क्या क्या देना चाहिए। आपको मेरी ये छोटी सी जानकारी कैसी लगी ज़रूर बताना लिखकर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।